So hello guys, welcome to our channel technical Pankaj zone. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक न्यू माइनिंग एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है Omega network. जी हाँ दोस्तों, Omega network क्या है, कैसे काम करता है, Omega network में जो वॉलेट है उसका क्या रोल है, जिसका complete Information आपको इस छोटे से वीडियो में मैं complete Information देने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों Omega network application का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में अगर आपने हमारा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सबसे पहले जो अपडेट होता है मैं अपने Telegram Channel पर दे देता हूं। Telegram Channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहां पर हम स्टार्ट करते हैं Omega network application में रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। दोस्तों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां पर क्लिक करते हैं और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर ऐसे क्लिक कर देना है। यहाँ पर फिर आपको एक नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक और ऑप्शन आता है अलाउ का। अलाउ कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट है डॉन का ऑप्शन आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर साइन इन करने के लिए आपके सामने तीन ऑप्शंस आते हैं, एक गूगल से, एक फेसबुक से और एक मोबाइल नंबर से। तो मैं यहाँ पर गूगल अपना मेल आईडी से यहाँ पर वेरीफाई कर लेता हूँ, यानी कि इस एप्लीकेशन में रजिस्टर करता हूँ। तो दोस्तों हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर एक ऑप्शन आता है इंटर your full name. तो जैसा कि दोस्तों मेरा नाम है पंकज कुमार गुप्ता, तो मैं अपना यहाँ पर कंप्लीट नाम दे देता हूँ। दोस्तों जो आपका नेशनल आईडी में नाम है वही आप यहाँ पर सबमिट कीजिएगा, ताकि आने वाले समय में जो केवाईसी का प्रोसेस होगा उसमें किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। यूजर नेम आप कुछ भी दे सकते हैं, मैंने दिया है पंकज जोन, ठीक है। फिर कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो अब हमारे सामने यहाँ पर इस प्रकार का रोबोट का ऑप्शन आ जाता है। I am not robot के सेक्शन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक फिगर आपके सामने देखने को मिलेगा। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो नेम शो कर रहा है आपको यहाँ पर दे देना है पंकज जोन। तो दोस्तों ओमेगा एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन करने के बाद हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है। आपको 24 घंटे में एक बार यहाँ पर क्लिक करना होगा, जिससे आप om coin को यहाँ पर कलेक्ट करते रहेंगे। अब हम om coin से रिलेटेड कुछ नए फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर जो ऊपर 3 लाइन है यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो सबसे पहले हमारे सामने ऑप्शन आ जाता है यहाँ पर वॉलेट का। जैसा कि यहाँ पर वॉलेट का है, माइन om का है, लीडर बोर्ड का है, हर एक के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं वॉलेट के बारे में। तो जैसे कि वॉलेट पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब आपका Omega network application में केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर जो कॉइन्स आपने यहाँ पर कलेक्ट किए रहेंगे जिसे आप मेननेट में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो वॉलेट का फंक्शन है, ये वॉलेट का फंक्शन तभी काम करेगा जब आपका यहाँ पर केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, केवाईसी कब होगा इसका इन्फॉर्मेशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, जैसे ही Omega network में न्यू अपडेट आते हैं। ओके दोस्तों, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। अब बात करते हैं यहाँ पर माइन om के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अभी करंट में यहाँ पर जो माइनिंग रेट है 1.1 om पर आवर मिल रहा है। दोस्तों अगर इसे इंक्रीज करना है तो आप रेफर करते हैं तो जितने लोगों को आप रेफर करेंगे उसका 0.25% आपको यहाँ पर कॉइन मिलते रहेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन है लीडर बोर्ड का, तो दोस्तों लीडर बोर्ड में जिन लोगों ने अभी तक Omega network में सबसे ज़्यादा कॉइन को कलेक्ट किया हुआ है उनका लिस्ट यहाँ पर दिखाई देगा लीडर बोर्ड के सेक्शन में। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट है om वेब 3 का, दोस्तों वेब 3 में भी Omega network पार्टिसिपेट करने वाला है। इसके बारे में अभी कुछ भी अपडेट नहीं है। जो भी अपडेट होगा दोस्तों मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही ये एक अपडेट आएगा मैं आपसे शेयर करूंगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही यहाँ पर जो नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन है यूटिलिटीज़ का, यूटिलिटीज़ में भी कमिंग सुन है, यानी कि इसके बारे में भी नेक्स्ट अपडेट में मैं आपको जानकारी दूंगा। क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर Omega network application, यह एक एप्लीकेशन अभी जल्द ही यहाँ पर रिलीज हुआ है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ओमेगा, मैंने यहाँ पर गूगल प्ले ओपन किया हुआ है और इसके बारे में यहाँ पर आप देख लेते हैं कि इस एप्लीकेशन को रिलीज कब किया गया था, तो 9 नवंबर 2022 को रिलीज किया गया था om टेक ग्रुप लिमिटेड के द्वारा। ठीक है दोस्तों, अभी तक 1 लाख से ज़्यादा लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं इन the world. अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इस एप्लीकेशन के कुछ और भी नए फीचर्स के बारे में जो मैंने यहाँ पर आपको बताया था। तो जैसा कि यहाँ पर your team का ऑप्शन है, जिन लोगों को आपने इस एप्लीकेशन को रेफर किया होगा उसका लिस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब यहाँ पर जो मेन मुद्दा है जिसके बारे में आपको जानना जरूरी है वो है आपका प्रोफाइल सेक्शन। प्रोफाइल सेक्शन पे आप आते हैं तो यहाँ पर यूजर नेम जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरा पंकज जोन है और यहाँ पर टाइप अकाउंट, ठीक है, इसको आपको रहने देना है। फ़ोन नंबर आपको यहाँ पर क्या कर लेना है, वेरीफाई कर लेना है, लेकिन अभी ज़रूरत नहीं है, आप चाहो तो बाद में भी कर सकते हो फ़ोन वेरीफाई। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर वेरीफाई अकाउंट का ऑप्शन दिया है, इसे भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों यहाँ पर सबसे खास बात है, Omega network application ने ये भी यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि अगर आप Omega network application में अगर माइनिंग नहीं करना चाहते हैं तो इस एप्लीकेशन को डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी आपने डिटेल्स दिया हुआ है वो सारा का सारा डिटेल्स यहाँ पर डिलीट हो जाएगा और Omega network application को यहाँ पर फिर आप अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। ठीक है, तो अगर आप इस एप्लीकेशन को डिलीट करने से पहले ये इंस्ट्रक्शन को अच्छे से पढ़ लेना। तो मैं भाई इसे तो मैं कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मुझे Omega network application में माइनिंग करना है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जितने भी mining application for example pi network, B network, alpha network या सातोशी कोर हुआ, दोस्तों आज के टाइम पर भले ही इसकी वैल्यू आपको समझ में ना आ रहा हो, लेकिन आने वाले समय में इसका वैल्यू बहुत ही बढ़ा जाएगा। जब दोस्तों 2009 में सातोशी नाकामोतो ने बिटकॉइन को लॉन्च किया था, जो एक जापान के इंजीनियर के रूप में जाने जाते हैं सातोशी नाकामोतो। दोस्तों उन्होंने ये थोड़ी ना सोचा था कि 4G, 5G या वाईफाई जैसे technology हमारे सामने देखने को मिलेगा। दोस्तों उस टाइम पर या आज के टाइम में एक बिटकॉइन को माइन करने में करोड़ों का इन्वेस्टमेंट लग रहा है, लेकिन आज के दौर में दोस्तों 21वीं सदी में मोबाइल फ़ोन द्वारा हम cryptocurrency की माइनिंग करते आ रहे हैं। यह एक नया दौर है, इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा आपको पेशेंस रखना है, क्योंकि मैंने अपने कुछ पिछले वीडियो में भी आपको ये इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है दोस्तों कि यह जो माइनिंग से रिलेटेड कुछ एप्लीकेशन है, इसका फीचर आने वाले समय में ही आपको देखने को मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि 6 महीने या 1 साल के अंदर आपको अच्छा खासा रिटर्न ऐसे माइनिंग cryptocurrency देकर जाएगा तो आप बिल्कुल गलत हैं दोस्तों, क्योंकि यह एक लॉन्ग टर्म का प्रोजेक्ट है। इसमें आपका अगर अच्छा खासा रिटर्न लेना है ऐसे माइनिंग कॉइन्स से तो आपको कम से कम 8 से 10 साल तक का वेट करना ही होगा। सपोज दोस्तों अगर हम लोग इस समय पाई के बारे में बहुत ही ज़्यादा बात कर रहे हैं या सातोशी कोर के बारे में, अगर आज के टाइम पर अगर 1 USDT dollar में लॉन्च हो भी गया तो आप क्या कर लेंगे या इसी से कितना ज़्यादा बेनिफिट ले पाओगे? बेनिफिट कुछ नहीं होगा। अगर $1 में लॉन्च होता है तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रॉफिट नहीं होगा, लेकिन जब यही कॉइन 1000 से ऊपर यानी कि $1000 से ऊपर जब इसकी वैल्यू जाएगी तब जा करके आप अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों अगर ये स्टार्टिंग में इसकी प्राइस 1 USDT या 2 USDT अगर रहता भी है तो भी आपको ऐसे कॉइन्स को होल्ड करके रखना है अगले 4 से 5 साल के लिए, क्योंकि जितना आप होल्ड करेंगे और कम्युनिटी जितना स्ट्रांग होती जाएगी इसकी वैल्यू दिन पे दिन बढ़ना ही है। क्योंकि जब हुओबी और XT.com जैसे एक्सचेंज ने अपने प्लेटफॉर्म पर जगह दिया हुआ है, बिना किसी से कहे लॉन्च कर दिया है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों इसके पीछे कुछ कहानियां हैं, कुछ राज हैं, जिसे समझने के लिए दोस्तों बहुत ही रिसर्च की ज़रूरत है। लेकिन दोस्तों आने वाला समय फ्यूचर जो है आपका माइनिंग cryptocurrency का है, ये आप गांठ बांध के रख लीजिए। भले ही आज आपको समझ में नहीं आ रहा है, हो सकता है आपको ये स्कैम लग रहा हो या समय की बर्बादी लग रहा हो, लेकिन अगर आप विश्वास के साथ, ठीक है, पेशेंस के साथ माइनिंग करते आएंगे तो आपको इसका फल जरूर मिलेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में ये रहा इन्फॉर्मेशन Omega network से रिलेटेड। जानकारी अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।